Welcome back to your own channel trade target. आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, फिर चाहे वो आईपीओ के रिलेटेड हो या फिर आज के निफ्टी के मूवमेंट हो, मूवमेंट के बारे में हो, या फिर हो कल निफ्टी की मूवमेंट क्या रह सकती है। पूरी चीज़ को डिकोड करेंगे बिल्कुल डिटेल में और क्विक एंड क्रिस्प में। तो without wasting much time let's begin. जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे कल का जो एक कैंडल बना था ना, यहाँ पे ये जो कल का कैंडल है ये रेड वाला, ये एक था एक बुलिश, बुलिश बिल्कुल बुलिश इंगल्फिंग पैटर्न। और जो आज बना है वो बना है, वो बियरिश था, और ये जो आज बना है वो बना है बुलिश पिन बार। इसको एक डोजी भी कह सकते हो। अगर कल यहाँ पे, कल यहाँ पे ऐसे एक कैंडल, आ, आ, ऐसे कोई कैंडल यहाँ पे ग्रीन बनती है तो इसको ये हो जाएगा कल मॉर्निंग स्टार, मतलब कि यहाँ से कल ट्रेंड रिवर्सल हो सकता है। बट कल हुआ क्या था ना, कल बिल्कुल मार्केट गिरी थी ऐसे, कल था बिल्कुल लाल रंग, और आज जो हुआ है बिल्कुल ऐसे। तो कल ये पता चलेगा बिल्कुल ऐसे, कल ये पता चलेगा कि कल का जो, कल का जो फॉल था वो वन डे वंडर था, ये जो आज का जो बिल्कुल अप ट्रेंड आया है, जो आपका थोड़ी सी रिकवरी आया है, वो वन डे वंडर है। तो फॉलो थ्रू डे के लिए हमें बिल्कुल वेट करना होगा। उससे पहले किसी भी तरफ, किसी भी तरफ की तेज़ी या फिर मंदी करना हमारे लिए काफ़ी बैकफायर कर सकता है। तो इस चीज़ का ध्यान देना है। अगर निफ्टी कल 13,500 को क्रॉस करता है और उसके ऊपर सस्टेन भी होता है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है कि फ्रेश तेज़ी के हम लोग को दिख सकती है यहाँ से। और अगर निफ्टी अगेन 13,300 के लेवल के नीचे और 13,200 के लेवल के पास आता है, जहां आज बिल्कुल निफ्टी ने सपोर्ट लिया, तो काफ़ी हमारे लिए एक, एक, एक सोचने वाले एक चिंता का विषय हो सकता है। क्योंकि अगर 13,200 का लेवल टूटता है तो निफ्टी हमें 13,000 और 13,100 का लेवल उसके बाद का पहला सपोर्ट निकल रहा है। 13,000 पर निफ्टी रुकेगा नहीं, जो एक मेजर सपोर्ट है नहीं, सीधा बारह हज़ार नौ सौ के आसपास जाके रुकेगा। तो इस चीज़ को हमें काफ़ी ध्यान रखने की ज़रूरत है। अगर मैं इसी चार्ट को थोड़ा सा जूम कर दूँ ना, तो अगर मैं इसको जूम कर दूँ तो आप समझते हैं निफ्टी का मूवमेंट आज क्या रहा। ये देखिए, आज जैसे निफ्टी ओपन हुआ ना, जैसे निफ्टी बिल्कुल ओपनिंग तो बिल्कुल फ्लैट, ओपनिंग तो बिल्कुल फ्लैट हुई ऑलरेडी गिरावट के साथ, लेकिन निफ्टी आपने इस सपोर्ट को जो तेरह हज़ार, कल का जो लो था 13,200 को, जो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है निफ्टी के लिए, अब, अब तो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया, क्योंकि यहीं से निफ्टी आज बाउंस बैक किया हुआ है। अगर कल निफ्टी 500, ये 500 के लेवल को बिल्कुल ब्रेक करता है तो एक फ्रेश तेज़ी की हमको देखी जा सकती है। तो उस पर नज़र रहना काफ़ी ज़रूरी है। फॉलो थ्रू दो, फॉलो थ्रू डे का वेट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं कि थोड़ी सी तेज़ी देख के हमको पूरा पैसा झोंक देना मार्केट में और उसके बाद अगेन मार्केट यहाँ से पाँच, दो तीन परसेंट करेक्ट हो जाए और आपके शेयर 5 से 10% के लिए करेक्ट हो जाए। इसलिए ऐसे माहौल में बिल्कुल क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ बिल्कुल ना करें, और जब भी डिप मिलती है तो अच्छे शेयर को अपने आँख से ओझल भी नहीं होने दें। दोनों चीज़ों को काफ़ी इंपॉर्टेंट नज़र में, नज़र में रखना बहुत ज़रूरी है और हमें अपने बिल्कुल आंख और कान मार्केट में खुले रहने बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जिस हिसाब से कोरोना का कल जो न्यूज़ आई थी, ऑल्दो अगर आप लोग पढ़ चुके हैं इस न्यूज़ के बारे में, न्यूज़ के बारे में ये अपडेट आया कि जो नया वायरस है वो वो ट्रीटमेंटेबल है, मतलब जो कोरोना की दवा है वो वो उससे उसका इलाज हो जाएगा। अब फिर चाहे भारत बायोटेक की तरफ से बयान आया है या डब्ल्यू एच ओ की तरफ से आया है, तो उसी के कारण मार्केट थोड़ा रिकवर भी हुए। एंड मॉर्निंग तक थोड़ा हमारा पुट कॉल जो रेशियो था वो वन पॉइंट के आसपास पहुंच गया था, जो एक अच्छा है। और जो परसों जो था, यानी परसों one point eight one eight two, जो कि काफ़ी, जो कि बिल्कुल बताता है कि यहाँ से मार्केट गिरेगा, तो ऑलरेडी हम ओवर ओवर वैल्यूड थे और प्लस एक बहाना चाहिए था, एक ट्रिगर चाहिए था मार्केट को, जो कल आया। अब यहाँ से अभी थोड़ा मार्केट हल्के भी हो गए हो गए हैं, तो एक अप मूव भी आ सकता है। तो कल फॉलो थ्रू डे पे हमें फॉलो थ्रू डे पे वेट करना बहुत ज़रूरी है और नज़र रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब बात कर लेते हैं आज विक्स का क्या हाल रहा, क्योंकि कल विक्स बहुत ज़्यादा बिल्कुल बढ़ गया था। अगर विक्स बढ़ता है तो वॉलेटिलिटी काफ़ी बढ़ जाती है और रिस्क भी काफ़ी खुल जाती है। विक्स जितना नीचे हो तो उतना हमारे लिए अच्छा है। एक बार क्विक रिव्यू ले लेते हैं उसके पे। ये देखिए, आज इंडिया विक्स काफ़ी डाउन आया है, बिल्कुल पाँच से ऊपर बिल्कुल कूल हुआ है, जो कि एक हमारे लिए पॉजिटिव साइन हो सकता है। अगर अगेन ये फिर से 18, 17, 19 जैसे से नीचे आता है तो एक अच्छा माहौल क्रिएट हो सकता है फिर से आपके इन्वेस्टिंग के लिए या फिर ट्रेडिंग के लिए। लेकिन अगर ये फिर से 24, 25, 23 की तरफ बढ़ा तो काफ़ी रिस्क ओपन हो जाती है और वॉलेटिलिटी मार्केट में दोनों तरफ के स्विंग काफ़ी इंपॉर्टेंट और शार्प मूवमेंट देखे जा सकते हैं। तो इससे हमें थोड़ा सावधान रहने की ज़रूरत है, कॉशियस रहने की ज़रूरत है। ऐसे में हमें क्या करना चाहिए, हमें रेगुलर बेस पर प्रॉफिट बुकिंग करते रहनी चाहिए। अगर आप ट्रेडर हैं, शॉर्ट टर्म ट्रेडर है, और अगर लॉन्ग टर्म ट्रेडर हैं तो बिल्कुल जब जब मार्केट डिप आता है तो, तो आपको मार्केट में कुछ कुछ इन्वेस्टमेंट छोटे छोटे अपने बेस्ट अपने बेस्ट शेयर कह लो जो आपको अच्छे लगते हैं उनको थोड़ा थोड़ा एक्यूमुलेट करना चाहिए या फिर बाय करना चाहिए। लेकिन अच्छे शेयर, अच्छे फंडामेंटल शेयर में। थीम क्या चल रही है मार्केट में? थीम में अभी जो आज देखा होगा बिल्कुल एक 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 रैली थी, एक ज़बरदस्त रैली थी बिल्कुल आईटी सेक्टर और फार्मा में। तो आईटी और फार्मा अभी भी काफ़ी अच्छे लगते हैं दोनों सेक्टर, तो इन पर फोकस रहना, इनके अच्छे शेयर फंडामेंटली पे जिनमें value buying है उन पर हमें करते रहना चाहिए। ऐसा भी नहीं है कि मार्केट यहाँ से फिर से रैली दिखा जाए वो भी हमसे छूट जाए, और ऐसा भी ना हो कि मार्केट यहाँ से हम पूरा जल्दबाजी में आके पूरा पैसा झोंक दें और मार्केट यहाँ से करेक्ट हो जाए। तो बिल्कुल सोच समझ कर हमें इन्वेस्ट करना है। कल इंपॉर्टेंट डे रहने वाला है और परसों है एक्सपायरी, तो उसके लिए भी हमें बिल्कुल प्रिपेयर रहना है। कल का डे डिसाइड करेंगे कि मार्केट किस तरफ का मूवमेंट हमें दिखाने वाला है। अब बात कर लेते हैं आईपीओ से रिलेटेड जितनी भी आपकी क्वेरी है। पहले बात करते हैं एंटोनी वेस्ट के रिगार्डिंग। जैसा कि आप जानते हैं आज उसका सेकंड डे था, ऑलरेडी यहाँ लिखा हुआ आप चाहे पढ़ सकते हैं, सेकंड डे था और जो सब्सक्राइब हुआ है 3.85 सब्सक्राइब, जो कि मेरे हिसाब से this is okay below expectation, क्योंकि अगर इसको हम कंपेयर करें बर्गर किंग के आईपीओ से जो 150 टाइम सब्सक्राइब हुआ था, या फिर या फिर हम बात करें मिसेस बैक्टर के आईपीओ से जो 198 to 99 close to 200 time subscribe हुआ था, तो उसके कंपेयर कंपेयर करें तो काफ़ी कम है। मैंने अभी तक इसमें अप्लाई नहीं किया है, क्या करना है क्या नहीं कर, क्या मैं अप्लाई कर रहा हूँ क्या नहीं कर रहा हूँ, ये मैं कल डिसाइड करूँगा। जैसे ही मैं अप्लाई करता हूँ, मैं जो भी डिसीजन लेता हूँ अपने Telegram चैनल पे अपडेट कर दूंगा। अगर आप अभी तक फ्री फॉर और Telegram चैनल का पार्ट नहीं बने, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आपको लगे यूजफुल तो आप उसका पार्ट बन सकते हैं। It's free, आपको कोई पैसे नहीं देना है। अब बात करते हैं मिसेस बैक्टर के आईपीओ रिलेटेड। जी हाँ, आज मिसेस बैक्टर का शाम को अभी उसका अलॉटमेंट आज बिल्कुल चालू होना मिलना चालू हो जाएगा। अभी मैंने जस्ट चेक किया, अभी अलॉटमेंट चालू हुआ नहीं है, बट हाँ आपको कहाँ देखना है, आपके सामने साइट खुली है, लिंक इन टाइम। जी हाँ, इसी साइट पे आप जाएं और आपको जैसे इक्विटी पब्लिक, ये आपको एक ऑप्शन दिखेगा पब्लिक इशू इक्विटी, वहाँ आप आराम से आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं। यहाँ पे सेलेक्ट कंपनी, जैसे ड्रॉप डाउन में ओपन करेंगे, अगर आपको बर्गर मिसेस बैक्टर का नाम दिख रहा है तो मतलब अलॉटमेंट का प्रोसेस चालू हो चुका है। अगर नहीं दिख रहा है तो अभी चालू नहीं हुआ है, आप घबराए हुए थोड़ा वेट करना, और जैसे ही प्रोसेस चालू होता है मैं सबसे पहले Telegram पे अपडेट कर दूंगा। तो ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। यहाँ से आप चाहें, आप चाहें क्या चाहे नहीं क्या, अब सभी को अगर आपने अप्लाई किया है तो आप इसके लिए वेट कर ही रहे होंगे। चलिए अब बात करते हैं, जब मार्केट पूरी करेक्ट हो रही है, विक्स भी ऐसा है, कोरोना की भी ये खबरें चल रही हैं, तो ऐसे में कौन से शेयर हैं और जिन पे हमारी नज़र रहना बहुत ज़रूरी है। आप जैसे कि आप जानते हैं, मैं डेली एक ऐसा शेयर लेके आता हूँ जिस पे value buying, जो एक value buying होती है, ना कि एक इंट्राडे कॉल लेके आता हूँ जिसको आज बाई करते हैं तो लॉन्ग टू मिड टर्म में आपको वेल्थ क्रिएट करके देगा ही देगा, जो मैं हमेशा खुद भी करता हूँ और जो आपको भी रिकमेंड करता हूँ। बाकी लेना ना लेना आप, आप जानो, आपका पोर्टफोलियो, आपके पैसे हैं, आपका डिसीजन है। मैं एक एडुकेशनल के तरीके से आपको ये चीज़ें बता सकता हूँ। तो जानते हैं कौन सा शेयर है। तो ऐसे में जब पूरा मार्केट करेक्ट कर रहा है तो हमें उन शेयरों पे ध्यान देना चाहिए, एक value buying ढूंढनी चाहिए, ना कि बिल्कुल उड़ते हुए तीर पकड़ना चाहिए कि वो शेयर आज पाँच परसेंट भाग गया तो हम उसे पकड़ लेते हैं। जैसे ही आप बाई करेंगे कहीं ऐसा ना हो वहाँ से वो रिवर्स गियर मार दे, मार्केट ऑलरेडी बिल्कुल अनसर्टेन चल रहा है, विक्स ऑलरेडी ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री के पास चल रहा है, तो बिल्कुल कॉशियस रहने की ज़रूरत है। तो आज आपका शेयर आपके सामने लेके आया हूँ inox. ऑलरेडी मैं आपको एक पुराने वीडियोज़ में इसको कवर कर चुका हूँ। अगर जिन भी लोगों ने देखा है तो ठीक है, जिन लोगों ने नहीं देखा है तो जब मैंने इसको जब आखिरी टाइम में इसको बाई किया था अराउंड दिस लेवल के आसपास, और मैंने इसको सेल किया था बिल्कुल almost three two ninety five two ninety के अराउंड, यहाँ पे मैंने उसको सेल किया था, तो काफ़ी अच्छा मेरे को प्रॉफिट दिया इसने। अगेन जब ये शेयर मेरे रडार पे है यहाँ पे आज मैंने जब ये बिल्कुल अपने आप देख रहे हैं टू फिफ्टी का लेवल ऑलरेडी एक बार यहाँ पे आया अक्टूबर में, सेकंड टाइम आया, थर्ड टाइम बिल्कुल क्लोज टू आया और फोर्थ टाइम आज ये काफ़ी इसका मेजर सपोर्ट हो चुका है। बिल्कुल सपोर्ट नहीं है, बिल्कुल मेजर सपोर्ट हो चुका है। अगर आप देखेंगे वीकली का कैंडल लगा के इसका वीकली का सपोर्ट हो चुका है, जो यहाँ से मुझे लगता नहीं है कि यहाँ से डाउन साइड और देखा जा सकता है।
प्लस दूसरी चीज़ क्या है, दूसरी एनालिसिस क्या है इसको बाय करने की, लॉकडाउन ऑलरेडी खुल चुका है, चीज़ें नॉर्मलाइज की और बढ़ चुकी हैं काफ़ी तेज़ी से, और जो नया वायरस है वो भी ट्रीटमेंटेबल है। तो बाकी कंपनीज भी कह रही हैं, बायो, भारत बायोटेक कह लो या फिर डब्ल्यू एच ओ कह लो या फिर बाकी जो भी कंपनीज हैं जिन्होंने मेडिसिन बनाई है, ये, ये जो नया चीज़ नया सिम्टम्स आए है ट्रीटमेंटेबल है। तो ऐसे में अब अगर आप, आपको लगता है कि पूरा कंप्लीट लॉकडाउन होगा तो ऐसा तो हो नहीं सकता, क्योंकि इकॉनमी भी साथ में साथ चलानी ही है। और प्लस वी आर कोरोना ख़त्म होने वाला है, अब ये समझ लो चीज़ें एक बार वैक्सीनेशन शुरू हो जाए तो उन शेयरों को सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा जो, जो शेयर सबसे ज़्यादा पीटे हुए हैं। जैसे कि ये मार्केट अपनी लाइफ टाइम हाई टच कर चुका है, शेयर, शेयर क्या सेक्टर के सारे भाग चुके हैं, लेकिन ये सेक्टर और शेयर बिल्कुल भागा ही नहीं। तो ऐसे में हमें वही तो शेयर चाहिए कि जिनमें हम आज बाय करें, वो फिर आप मिड टर्म में कहो या फिर आप लॉन्ग टर्म में कहो, एक आपको अच्छी वेल्थ क्रिएट करके दे दे। आज मैं बोल रहा हूँ, आज आप डेट नोट कर लो, ये 250 के लेवल पे है। अगर आप इसको एक साल होल्ड करते हो ना, आपका पैसा दुगना हो जाएगा, ये तय है। ये ऑलरेडी इसका लाइफ टाइम जो हाई है वो 500 है, 500 भी नहीं गया ना तो 400 तब भी, 350 तो तब भी चला गया, 300 तो आपके सामने ये रहा, आप समझ रहे हैं, 300 तो आपके सामने अभी यहाँ पे रहा। तो इस चीज़ को आप देख सकते हैं, आपके रडार पे शेयर रहना चाहिए। अब बात करते हैं यहाँ भी कितनी बार से ये रिजेक्ट हो गया है। एक बार यहाँ से आया एक, फिर यहाँ से आया दो, तीन। अब की बार जब शेयर यहाँ पे निकलेगा तो यहाँ रुकेगा नहीं, थोड़ा सा आके और बहुत तेज़ी से ऊपर निकल जाएगा। तो काफ़ी, क्योंकि ये काफ़ी रेजिस्टेंस ले चुका है यहाँ पे। अभी रेजिस्टेंस जब भी कोई शेयर कोई भी प्राइस पे बार बार आता है, फिर चाहे अपसाइड हो डाउन साइड हो, बार बार हिट करता है तो वो, वो रेजिस्टेंस हो या सपोर्ट हो वीक हो जाता है और उसकी काफ़ी हाई प्रोबेबिलिटी होती है कि वो ब्रेक हो जाएगा नेक्स्ट टाइम। तो यही मुझे इसमें होते हुए देखा है, दैट्स वाई मैंने आज इसको बाय भी किया है। बिल्कुल बिल्कुल टू सिक्स टू फिफ्टी एट के लेवल पे मैंने इसको बाय किया है और not for one day two day, थोड़ा सा लंबा रखूँगा या फिर मैं स्विंग ट्रेड करूँगा, इसमें स्विंग ट्रेड भी करूँगा तो अराउंड में ट्वेंटी प्लस से ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी परसेंट से ऊपर ही इसको सेल आउट करूँगा या फिर मार्केट का सिनेरियो देखूँगा उन चीज़ों पे आपको। इस, तो ये है इस पे, इसका, इस शेयर पे मेरा व्यू। इसका दूसरा एक आता है, दूसरा एक शेयर है इसका PVR, उसको हम कल कवर करेंगे। चाहे तो आप अपने होमवर्क के बेस पे इन दोनों को कवर कर सकते हैं। अगर आपको जो भी अच्छा लगता है, अगर आपको ये सेक्टर अच्छा लगता है, शेयर अच्छा लगता है, तो आप इनमें अपने बाइंग की पोजीशन धीरे धीरे करके आप बना सकते हैं। ऐसा नहीं कि कल मार्केट खुले और आप पूरा पैसा झोंक दे और वहाँ से शेयर करेक्ट हो जाए, फिर आप बोलेंगे कल शाम को आके कि ये करेक्ट हो गया। बट हाँ, करेक्ट होता है तो हमें लेना है, बेचना नहीं है, क्योंकि शेयर इतना पसंद है मुझे। जिस लेवल पे मिल रहा है ऑलरेडी, मुझे ये तो कोई खास तो है नहीं, लेकिन जिस वैल्यूएशन पे मिल रहा है, क्योंकि मार्केट में बहुत कम शेयरों में इस टाइम वैल्यूएशन बची हुई है।
तो ये है, अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी पसंद आता है तो लाइक करे बिना नहीं जाए, नहीं पसंद आया तो ज़ोर से डिसलाइक कीजिए और लिखिए कमेंट में कि चीज़ें पसंद नहीं आए। बाकी वीडियो को लेकर कोई सुझाव हो, शिकायत हो, सजेशन हो, please write down in the comment box. और चैनल को पहली बार देख रहे हैं या फिर आज वीडियो को आज देख रहे हैं, कल देख रहे हैं या फिर वीकेंड पे देख रहे हैं, जब भी आप देख रहे हैं, सब्सक्राइब करे बिना नहीं जाइए। कहीं ऐसा ना हो कोई इंपॉर्टेंट अपडेट या फिर एनालिसिस स्टॉक की आपसे मिस हो जाए और आपके रडार में स्टॉक तब आए जब स्टॉक ऑलरेडी यहाँ से पाँच दस परसेंट का मूवमेंट दिखा चुका हो, या फिर मार्केट में मार्केट को लेकर हम अपने अपडेट लेते आते हैं वो आपसे मिस हो जाए। तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए happy investing, thank you so much.